आप सभी को नमस्ते जी। पुनः हम पतंजलि के रिसर्च एंड एविडेंस बेस्ड havan सामग्री चर्मेष्टि को लेकर प्रस्तुत हुए हैं, जो अलग अलग प्रकार के जितने भी स्किन डिजीज़ जिसमें दांत khaj khujali है, eczema है, psoriasis है, chickenpox है, लेप्रोसी, कुष्ठ रोग जैसे ल्यूकोडर्मा, सफ़ेद दाग जैसे रोगों में ये सामग्री विशेषकर लाभप्रद है, जिसमें दारू हल्दी है, करंज है, गिलोय है, बाकुची है, बहेड़ा है, श्वेत चंदन है, काली जीरी, हल्दी, खदीर है, नीम है, मंजिष्ठा है, चिरायता है, द्रोण पुष्प, इंद्रायण फल है, देवदारू है, पुष्प है, पुष्कर मूल है, अपामार्ग और वचा, साथ में इसमें कपूर मिलाकर ये सामग्री तैयार की गई है। इन प्रकार के जितने भी स्किन डिजीज़ हैं, इसमें गायत्री मंत्र ग्यारह आहुति या महामृत्युंजय से ग्यारह आहुति देकर havan संपन्न कर लें। उसके पश्चात जब अंगारा बन जाए तो इसी सामग्री में थोड़ी मात्रा हम ले लें, जिसमें से पाँच ग्राम की मात्रा में सामग्री और इसमें थोड़ा गुग्गल और घी मिश्रित कर कर जब अंगारे बन जाए तो उसके ऊपर रख देते हैं। रखने के पश्चात जो मन मन धुनी है उसमें फिर हम प्राणायाम कराते हैं, जिसमें अनुलोम विलोम है, भस्त्रिका है और शरीर में कहीं पर भी itching की स्वेलिंग की समस्या है तो इसकी जो यज्ञ शेष भस्म है, एश जिसको कहा जाता है, उसको फिर हम उनके शरीर में लेपन करा देते हैं, तो उससे भी इसकी जो राख है एंटी सेप्टिक के रूप में कार्य करती है। फिर उसके साथ साथ हम स्नान भी कराते हैं कि जो सुबह हम स्नान करते हैं उस पानी में इस भस्म को दस ग्राम की मात्रा में हम घोल दें और उसको छान कर फिर उस पानी से स्नान करते हैं तो उससे भी काफ़ी मात्रा में जो itching की समस्या है या जो eczema psoriasis है तो उसमें भी काफ़ी लाभ हमको पतंजलि के यहाँ जो योगपीठ में यज्ञ थेरेपी सेंटर उसमें हमने ये सारे पाया है। पूरे शरीर में जब फैल जाता है तो हम एक और करते हैं कि जैसे स्टीम बॉक्स लेते हैं तो उसी प्रकार से एक छोटे से मिट्टी के पात्र में हम अंगारा तैयार करते हैं और इसी सामग्री को दस ग्राम की मात्रा में अच्छे से घी मिश्रित कर कर फिर गूगल और उस अंगारे के ऊपर रख देते हैं। फिर जो स्टीम बॉक्स होता है उसी में इस जो मिट्टी के पात्र अंगारे वाले उसको रख दिए, धुआं निकलता हुआ, और उसमें पंद्रह से आधा घंटा व्यक्ति को बिठा देते हैं।
इससे जैसे स्टीम के माध्यम से पूरे शरीर में जो है पसीना निकाला जाता है, वैसे ही यह जो धुआं है वो पूरे शरीर में जब लगता है तो उससे भी पसीना पसीना जो है शरीर से बाहर निकलता है। साथ में बाहर जो स्किन की समस्या है, चाहे वो आ, काले पड़ गए हो या सफ़ेद हो गए हो या किसी भी प्रकार से बीच बीच में इस प्रकार से स्पॉट निकल गए हो, तो उसमें भी ये हम इस प्रकार से कराएं तो जिन व्यक्तियों को 10 साल से psoriasis की समस्या थी उनको हमने 10 से 15 दिन में दो दो समय करीब आधा आधा घंटा बिठाकर हमने उनको ठीक किए। तो इतना ये अद्भुत है यज्ञ थेरेपी, जिसको air therapy भी कहा जाता है, yagya chikitsa भी कहा जाता है। तो इस जो वैदिक परंपरा है, यह जो भारतीय संस्कृति वैज्ञानिक परंपरा है यज्ञ की, तो उसमें ये पहली बार रिसर्च के साथ इन सामग्रियों को बनाई गई है। उसका रिजल्ट भी अद्भुत है। जब हम उस havan को हम योग के साथ जोड़ देते हैं और योग को havan के साथ जोड़ देते हैं, तो ऐसे करते हुए तो ये एक नेचुरल तरीके से हम अपने घर में भी अपना कर एक जो शरीर है अपना उसको हम स्वस्थ बना सकते हैं, परिवार को स्वस्थ बना सकते हैं। जो अपने शरीर में हम कितना जो कमाई है उसको खर्च कर देते हैं तो उसको भी हम सेविंग कर सकते हैं। तो ऐसे अपनाकर अपने जीवन को उन्नत बनाएं। आप सभी को पुनः नमन प्रणाम। ओम।